अरे गबराती क्यों हो देशमोग, अब तक तो जलकर राक बन चुका होगा, अरे तुम लोगों का अपने दोस्तों पर भरुजा ही नहीं है, बस बस अब ये भाशन बन करो हमारे कान के परदे पट रहे हैं, बस बन कर, रामधीन, कौन बोल रहा है, चला मत, और मेरी बात अच्छी तरह से अपने भेजे में उतार ले, तुने मेरी राक मंगवाई ती टिका लगाने के लिए, मैंने तरह भड़वो की राक बेजिये, पूरे बदन को लगा ले, ठंडा कर, अपना भेजा ठंडा कर, चत्रुसिंग क्या आदमियों की चिता जलाना, तुम जैसे पागणों की बस की बात नहीं है, ठंडा कर, यकीन नहीं आता तो उस राक को मसल कर देख, तेरे पालतु कुत्ते की निशानिया उसमें मौजूद है, अबे हराम के, तुने चलती हुई आख में हाथ डाला है, हम तुम्हें ऐसे जलाएंगे, कि तेरे चाने वालों को गंगा में बहाने के लिए, तेरी राक भी नसीब नहीं होगी, अरे मुझे जलाने की बात छोड़ू, मैं तो तुझे ऐसे माउत मारूंगा, ना तो तुझे जमीन नसीब होगी ना आस्मा, चातुरसिंग उपर वाले के हाथ से तु बचे ना बचे, लेकिन मेरे हाथ से तेरे को कोई ने बचा सकता, अगर एक बाप के आउलाद है, तो एक बार मेरे सामने आकर दिखा, तु भौकता बहुत है अराम के, और भौकने वाले कुट्ते हमें पसंद नहीं, अगर अपने बाप के आउलाद है, तो आजाना महलक्ष में चौक पे, हम हर साल नवरात्री को मा की पूझा करने वहाँ जाते हैं, अरे जितनी मन्न ते मांगनी आया, आखरी बार मांग ले, ये तेरी जिन्दगी के आखरी पूझा होगा,